हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आपकी बांसुरी के धागे खुल गए हैं या वो निकल गए हैं या वो ऊपर नीचे सरकते रहते हैं या फिर आपकी बांसुरी के धागे बहुत गंदे हो गए हैं और आप चाहते हैं कि मैं इन्हीं धागों को वापस से साफ़ करके इसमें लगा दूं, तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम सीखेंगे कि बांसुरी के अंदर आसानी से धागे कैसे बांधें। यदि आप बांसुरी सीखना चाहते हैं, प्रोफेशनल बांसुरी खरीदना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, बांसुरी में धागे लगाने से पहले आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि कलर कॉम्बिनेशन क्या होता है। जैसे ये बांसुरी डार्क कलर की है तो इसके ऊपर लाइट कलर के धागे बहुत अच्छे लगेंगे। हर किसी की पसंद अलग होती है, किसी को रसगुल्ला खाना पसंद है, किसी को जलेबी खाना पसंद है, किसी को समोसा पसंद है, तो कलर भी हर किसी का अलग पसंद का होता है। तो आप अपनी पसंद के कलर इसके अंदर बांध सकते हैं या फिर आप कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से बांध सकते हैं। जैसे ये थोड़ा डार्क कलर की बांसुरी है तो मैंने इसके लिए पिंक और वाइट कलर का धागा चूज किया है ताकि वो इस पर खिल कर आए। मैं आपको सिर्फ एक धागा यहाँ बांध कर दिखाऊंगा, आप वैसे ही सभी जगह धागे बांध लीजिएगा। और मैं ये भी बताऊंगा आपको कि बांसुरी में धागे कहाँ कहाँ बांधने चाहिए। यदि आपको मेरी दी हुई जानकारी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, बांसुरी में धागा लगाने के लिए आपको पांच चीज़ों की आवश्यकता होगी। सेलो टेप, कैंची, धागा, फेविक्विक या एलपी कह सकते हैं, और एक बांसुरी जिस पर आप धागा लगाएंगे। धागा लगाने से पहले बांसुरी के उस एरिया पर सेलो टेप लगा लीजिए जहां पर आपको धागा लगाना है। सेलो टेप के इतने बड़े-बड़े दो टुकड़े आप काट लीजिए। सबसे पहले इस धागे को लेंगे और जहां पर आपको गांठ लगानी है उस धागे को वहां पर रखेंगे इस तरह से, और इस धागे के पहले हिस्से को इस तरह से यहाँ टेप से चिपका देंगे, ठीक है। और इसको सीधा लेकर जाएंगे और वापस से इसकी पीछे की तरफ लेकर आएंगे, तो इसको भी यहाँ सेलो टेप से चिपका देंगे। ध्यान से देखिएगा, बहुत आसान है। धागे का शुरुआत का हिस्सा मैंने यहाँ सेलो टेप से चिपकाया, वापस से इधर लेकर आया और इस तरह से मैंने इसको यहाँ वापस ले आया, ठीक है। आप देखकर समझ सकते हैं कि मैंने क्या किया है। फिर जहाँ से मुझे धागा बांधना स्टार्ट करना है मैं वहाँ पर इस धागे को अपने हाथ से दबा लूँगा और दूसरे धागे के ऊपर से मैं इसको निकालूंगा। दोबारा देख लीजिए, मैंने धागे को यहाँ सेलो टेप की मदद से चिपकाया, इधर लेकर गया, इधर भी सेलो टेप की मदद से चिपकाया, वापस लेकर आया और मैंने यहाँ पर अंगूठे की मदद से जहाँ से मैं धागा बांधना स्टार्ट करूँगा वहाँ पर इसको दबा लिया और दूसरे धागे के ऊपर से मैं इसको राउंड करना शुरू कर रहा हूँ, ठीक है। ध्यान रखेंगे कि कोई भी धागा एक दूसरे के ऊपर ना चढ़े। तो इस तरह से धागा बांधना स्टार्ट करेंगे और बार-बार इसको इसके ऊपर से घुमाएंगे, ठीक है। दो चार बार आप ऐसा करने के बाद इस धागे को सही पोजीशन में ले आइए, ठीक है।
इस तरह से। और फिर बांसुरी को घुमाते हुए आप धागे को बांधिए। ये आसान प्रक्रिया है, ठीक है। और इसको बार-बार अपने हाथ से प्रेस करते रहिए ताकि उसकी पोजीशन सही रहे। एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि आपके धागे एक दूसरे पर ना चढ़ें और बहुत ज़्यादा टाइट तरीके से आप इसको ना बांधें, ठीक है। नॉर्मली चलता रहेगा। इसी तरह से आप सर्कल बनाते रहिए, बांसुरी को घुमाते रहिए, धागा इस पर लिपटता जाएगा और आप अच्छे से धागे को मेंटेन करके रखिए, ठीक है। ये एक दूसरे के ऊपर ना चढ़े, मेन चीज़ यही है बस। और बांसुरी के अंदर जब धागे बांधते हैं तो सबसे मुश्किल होता है इसमें गांठ लगाना। एक क्रॉस का साइन आना चाहिए जब आप बांसुरी में धागा बांधें तब। अभी उस चीज़ को देखिएगा, एक बार आपने इसको बांधना सीख लिया तो लाइफ टाइम कोई इतना मुश्किल काम नहीं है ये, आप आसानी से इसको कर लेंगे, ठीक है। और आप अपने पुराने धागे को भी इसमें बांध सकते हैं जो आपके पास है। गंदे हो जाते हैं धागे तो बहुत गंदे लगते हैं बांसुरी के ऊपर, तो आप उनको साफ़ करके भी वापस लगा सकते हैं, लेकिन आप इसी प्रक्रिया को फॉलो करेंगे। इस तरह से बांसुरी को घुमाते रहिए, आपका धागा बनता रहेगा, ठीक है। देखिए हमने बातों बातों में आधा धागा बांध चुके हैं हम, और ये इतना बड़ा काम नहीं है, आप आसानी से कर लेंगे, पहली बार में कर लेंगे, ठीक है। बस ये वीडियो को पूरा देख लीजिएगा आप, तो आप समझ जाएंगे कि आपको करना क्या है, ठीक है। इस तरह से घुमाते रहिए और ध्यान रहे कि आपके धागे के अंदर गांठ नहीं होनी चाहिए, धागा प्रॉपर सही होना चाहिए, ठीक है। और ये रेशम के धागे होते हैं तो ये काफ़ी मजबूत भी होते हैं, ऐसा नहीं है, तो इनमें गांठ ना लगी हो बस, और धागा एक दूसरे के ऊपर ना चढ़े, ठीक है। देखिए कितना आसान है, आप समझ सकते हैं, ठीक है। आप खुद भी एक बार करके देखिएगा, पहली बार में हो सकता है कि शायद आपको दिक्कत आए, लेकिन जब आप इस काम को दो चार बार कर लेंगे तो फिर ये आपके लिए बहुत आसान काम हो जाएगा, ठीक है। हमारा धागा लगभग बन चुका है, तो आप इसको देखते रहिए, बस पूरा होने ही वाला है। मैं फिर आपको इसमें गांठ लगा कर दिखाऊंगा कि इसमें गांठ किस तरह लगाई जाती है। और उसके बाद भी धागा खुले ना, उसके लिए एक काम करना होगा आपको, मैं अभी बताता हूँ, ठीक है। देखिए हमारा धागा लगभग पूरा हो चुका है, तो अभी गांठ लगाने की बारी आ चुकी है। तो आप ध्यान से देखिएगा कि मैं किस तरह इसमें गांठ लगाता हूँ, ठीक है।
कलर कॉम्बिनेशन का विशेष ध्यान रखें, उसी से आपकी बांसुरी खूबसूरत बनेगी। बांसुरी की सुंदरता मुख्यतः उसके स्वर होते हैं, लेकिन अगर बांसुरी देखने में भी सुंदर होगी तो इसमें गलत ही क्या है, ठीक है। तो आप उसको बजाने में और भी ज़्यादा आनंद आएगा। हम इस धागे को घुमा घुमा कर यहाँ तक ले आए हैं। हमारा धागा अभी पूरा हो चुका है। अभी हमने उस टैप को, सेलो टैप को छुटा दिया है। अब हम इस धागे को जो हम घुमा घुमा कर यहाँ तक लाए हैं, इसके बीच से निकालेंगे। इसके बीच से निकाल कर हम इसको यहाँ पकड़ लेंगे, ठीक है। अब ये इस तरह का हो गया। अब दूसरी तरफ से हम इस वाले टैप को भी छुटा देंगे और इस धागे को बड़े प्यार से अपनी तरफ खींचेंगे, ठीक है। और इसकी वजह से ये धागा भी अंदर चला जाएगा, ठीक है। अभी ये इतना हो गया है। अब इसको खींचने का प्रोसेस ये है कि दोनों धागों को एक साथ नहीं खींचना, नहीं तो ये टूट सकते हैं। अभी इस वाले धागे को हम अपनी तरफ खींचेंगे, ठीक है। फिर इसको छोड़ देंगे, बांसुरी को घुमाएंगे, फिर इस धागे को अपनी तरफ खींचेंगे, ठीक है। धीरे धीरे ये क्रॉस का साइन बनने लगेगा। आप इसको प्यार से कीजिएगा, ठीक है। अभी आपको शायद दिख रहा होगा कि वो क्रॉस का साइन आने लगा है, ठीक है, लेकिन अभी पूरी तरीके से नहीं आया है। जब हमको अच्छा लगे कि यहाँ पर क्रॉस का साइन अच्छा लग रहा है, वहीं पर हम अपने धागे को खींचना बंद कर देंगे। लेकिन ये काम हम प्यार से करेंगे, तेज़ी से नहीं, और दोनों धागों को गलती से भी एक साथ ना खींचें, वरना वो टूट जाएंगे, ठीक है। तो अभी आपको शायद दिख रहा हो कि वो क्रॉस का साइन यहाँ पर आ गया है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर ये ठीक लग रहा है, क्रॉस का साइन शायद आपको यहाँ दिख रहा होगा। ये क्रॉस का साइन यहाँ आ गया है। इनको खींच खींच कर आपको क्रॉस का साइन बनाना है, ठीक है। जब ये ऐसा हो जाता है तो आप इन धागों को कैंची की मदद से काट देंगे, ठीक है। देखिए इस तरह से इसको जड़ से काट देंगे, ठीक है। और इसी तरह से आप दूसरे धागे को भी यहाँ काट देंगे, ठीक है। ये देखिए, देखिए इस धागे के अंदर यहाँ क्रॉस का साइन आ गया है, जो कि पहचान है कि आपका धागा सही बंधा है। अब इस बांसुरी की खूबसूरती को आप देख सकते हैं कि ये कितनी सुंदर लग रही है। अंत में जहाँ पर आपने धागे को कट किया है वहाँ पर थोड़ी थोड़ी सी फेविक्विक डाल देंगे, जिससे वो धागे वहाँ से हिले ना। इसी तरह से आपको अपनी बांसुरी के अंदर धागे लगाने हैं। फाइनली हमारी बांसुरी तैयार है। आपने देखा कि हमने इस बांसुरी में ये वाला धागा बांधा था, ठीक है। इस धागे के अंदर क्रॉस का निशान आया है, ये इसकी पहचान है कि आपका धागा अच्छे से बंधा है।
ठीक है, इस तरह से कलर कॉम्बिनेशन देकर आप बांसुरी को बहुत अच्छा बना सकते हैं। दोस्तों, इस बांसुरी के अंदर आप देख रहे हैं कि यहाँ दो धागे एक ही कलर के लगे हैं, फिर यहाँ एक कलर दूसरा है लेकिन उसके दोनों तरफ दूसरा कलर लगा है जो यहाँ पर भी था। फिर सेम कलर का हमने यहाँ लगाया और उसी कलर को जो यहाँ लगा है यहाँ लगाया। तो इस तरह से आप अपनी बांसुरी के अंदर धागे बांध सकते हैं, उसकी सुंदरता बढ़ा सकते हैं। अगर आपके पास धागे नहीं हैं तो आप एक काम कीजिए, मार्केट में नहीं जाना, आपको अपनी बांसुरी के धागों को बहुत सावधानी से उतारना है, उनको साफ़ करना है, वापस से लगा देना है इसी ट्रिक के माध्यम से। ठीक है, तो आप ऐसा कीजिएगा। मैं मानकर चल रहा हूँ कि आपने मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर दिया होगा। चलते चलते एक प्यारी सी धुन सुनते हैं, उसके बाद आपसे अलविदा लेंगे। चलिए मिलते हैं नई वीडियो में। राधे राधे।